IIS के इस tutorial में आप सीखेंगे site binding के बारे में। site binding क्या होती है? एक बेसिक स्ट्रक्चर होता है साइट का, जिसके थ्रू हम लोग साइट को पूरा का पूरा प्रॉपर मैनेज करते हैं, उसके types, IP address, host name और उसके पोर्ट वगैरह को लेकर। तो यहाँ पे चार चीज़ें बहुत ही मैंडेटरी होती हैं, यानी type, host name, IP address और पोर्ट नंबर। सो ये सारी चीज़ें होती हैं। अब चलो इसको मैनेज कैसे करना है। अब देखो सिंपल, मैं यहाँ पे अगर लिखता हूँ लोकल होस्ट, सो अब देखो यहाँ पे हमारा लोकल होस्ट कुछ इस तरीके से दिख रहा है। ये हमारी साइट है, बाय डिफ़ॉल्ट जो साइट होस्ट हुई है ये है। इसके अलावा मैनुअल साइट कैसे होस्टिंग होती है, मैं कोशिश करूँगा यहाँ पे कोई अपना एक वेब पेज दिखाने के लिए। उसके बाद मैं यहाँ पे चलता हूँ, तो सिंपल मैं IIS सर्विस को ओपन कर लेता हूँ। टूल्स के अंदर जाकर IIS सर्विस यहाँ से ओपन हो गई और मैं इसको मिनिमाइज़ कर देता हूँ। अब यहाँ पे देखो क्या दिया हुआ है कि आप इसको ओपन करिए और थोड़ा सा और एक्सपेंड करिए, साइट पे आइए और यहाँ पे आ जाओ। यहाँ पे आने के बाद आप देखो दिया हुआ है यहाँ पे एक्सप्लोर बाइंडिंग बेसिक सेटिंग, सब कुछ वही दिया हुआ है जो भी इससे पहले वाली वीडियो में FTP के साथ मैंने चीज़ें बताया था। सो देखो अब यहाँ पे क्या दिया हुआ है कि अगर आप यहाँ पे ओपन कर रहे हैं like hundred dot zero dot zero dot two, okay, so यहाँ पे हमें क्या मिलता है, आप देखो डायरेक्ट किसको होस्ट कर पा रहे हो, HTTP इसको होस्ट कर पा रहे हो और आप लोकल होस्ट को भी कर पा रहे हो, लेकिन आपके सर्वर का जो नाम है वो क्या है यहाँ पे लर्नर डॉट कॉम। सो क्या आप लर्नर डॉट कॉम से एक्सेस कर पा रहे हैं? तो एक एक चीज़ को मैं प्रैक्टिकली करके दिखा रहा हूँ ताकि आपको समझने में थोड़ा सा आसानी मिले। सो मैं यहाँ पे चलता हूँ और यहाँ पे लिखता हूँ L E A R N E R learner dot com और इंटर किया। सो देखो H T T P W W कोई भी ऐसी वेबसाइट इसको फाइंड नहीं हुई। सो क्यों नहीं हुई? तो मैं यहाँ पे चलता हूँ और ऑथेंटिकेशन और सब कुछ आपने देख ही लिया, बहुत सारी चीज़ें मैंने आपको बता रखा है कहाँ से क्या होगा, ऑथेंटिकेशन वगैरह वही एनोनिमस एंड सारी चीज़ें ऑलरेडी लास्ट वीडियो देखिएगा मैंने बताया हुआ है। और काफ़ी आगे अभी मैं आपको बताऊंगा कि ऑथेंटिकेशन SSL वगैरह कैसे डिप्लॉय करना होता है, कैसे क्या चीज़ें होती हैं। सो नो डाउट ऐसा नहीं है कि नहीं अभी चलेगा HTTP के साथ, मैं एक एक प्रैक्टिकल को अप्लाई करके दिखाऊंगा। सो यहाँ पे पहले समझते हैं बाइंडिंग को इस चैप्टर में कि बाइंडिंग में चार ऑब्जेक्ट कैसे यूज़ किए जाते हैं। सो बाइंडिंग ऑप्शन पे क्लिक कर लो। अब देखो यहाँ पे type, host name, port, IP address, उसके बाद बाइंडिंग इन्फॉर्मेशन आती है। अब टाइप क्या होता है, आपका पेज कैसा है। अब देखो टाइप में दो तरीके का पेज यहाँ पे आ सकता है, एक HTTP है और एक HTTPS है। गाइस HTTP और HTTPS में आपको पता होगा कि HTTP हमारा इनसिक्योर होता है, बाय डिफ़ॉल्ट होता है, और HTTPS हमारा ज़्यादा सिक्योर होता है। जो भी हमारा क्लाइंट और यूज़र के बीच का इंफॉर्मेशन एक्सेस होता है वो इनक्रिप्टेड फॉर्म में होता है, SSL सर्टिफिकेट वहाँ पे अप्लाई हो जाता है जिसकी वजह से। तो बात होती है यहाँ पे टाइप हमारा क्या है कि एक HTTP हो सकता है या तो HTTPS हो सकता है। सो S मतलब होता है SSL सर्टिफिकेट वहाँ पे लगा हुआ है, यानी कि इंक्रिप्शन हो रहा है। तो कि अगर देखो हमारा एक सर्वर चल रहा है और अगर हम लोग कोई भी वेबसाइट पे जाते हैं बहुत सारे बिल्कुल बिगनर है यहाँ पे, तो मुझे काफ़ी बच्चों की तरह समझाना पड़ता है। सो नो डाउट कि बस समझ में आना चाहिए सभी को। अगर देखो एच टी टी पी है तो ये वेबसाइट क्या होगी, इनसिक्योर एक्सेस होगी, तो कोई भी इस पे भरोसा नहीं करेगा। आज के समय पे सबको पता है कि यहाँ पे इनसिक्योर लिख कर आ रहा है, मतलब हमारी इन्फॉर्मेशन चोरी हो सकती है। तो इस तरीके का अगर आप एक लोकल होस्ट करते हो तो, तो फिर ठीक है, आपके क्लाइंट हैं जानते होंगे, लेकिन आप ब्रॉडकास्ट करते हो, पब्लिकली अपनी वेबसाइट चला रहे हो, तो वहाँ पे क्या होता है, अगर इनसिक्योर वेबसाइट लिख कर आएगी तो बिल्कुल आप नहीं चलाओगे। समझो कि आप Facebook डेली लॉगिन करते हो, लिख कर आए इनसिक्योर Facebook, तो आप क्या वहाँ पे इतने सारे काम करोगे जो अभी आप कर रहे हो, नहीं करोगे। सो, यही हमारा एस एस एल सर्टिफिकेट क्या करता है, इस वेबसाइट को सिक्योर कर देता है, ताकि जो भी यूज़र और सर्वर के बीच डेटा इंफॉर्मेशन सेंड रिसीव हो रही है वो इनक्रिप्टेड फॉर्म में हो। सो ये होता है। होस्ट नेम हमारा क्या होता है कि होस्ट नेम की अगर बात करी जाए तो ये आ, जैसे हमारे एक डोमेन नेम हो सकता है, या तो आप खुद डिसाइड कर सकते हो। H T T P port 80 होता है, या तो 8080 होता है, या तो 443 होता है। ऐसे बहुत सारे पोर्ट नंबर आप रीडायरेक्ट कर सकते हो, किसी अनदर पोर्ट पे भेज सकते हो। आईपी एड्रेस आप देखो स्टार दिया हुआ है, मतलब कि आप खुद असाइन कर सकते हो, या जो भी मैनुअल आपका कंप्यूटर पे पड़ा हुआ है वो एक्सेप्ट कर रहा है बाय डिफ़ॉल्ट। लेकिन आप इन सारी इन्फॉर्मेशन को अगर बदलना चाहते हो तो यहाँ पे आप एडिट ऑप्शन सेलेक्ट करके बदल सकते हो। इनकेस आप मैनुअल बाइंडिंग करना चाहते हो अलग से, तो आप यहाँ पे ऐड ऑप्शन को सेलेक्ट करके H T T P, H T T P S दोनों में से कोई भी ऑप्शन सेलेक्ट करो और यहाँ पे कर सकते हो। गाइज यहाँ पे एफ टी पी का भी ऑप्शन आ रहा है, मतलब कि टाइप आप एफ टी पी भी कर सकते हो। तो एफ टी पी हमारा वेब पेज से बिल्कुल डिफरेंट है, क्योंकि वहाँ पे फाइल फोल्डर रखकर आप एक्सेस करा देते हो डायरेक्ट। तो मैं यहाँ पे बात करूँगा सिर्फ एच टी टी पी और एच टी टी पी एस के बारे में। ऑलरेडी मैं बता रखा हूँ एच टी टी पी इनसिक्योर होता है, H T T P S secure होता है। बात होती है आई पी एड्रेस की यहाँ पे, तो आई पी एड्रेस आप यहाँ पे क्या दे सकते हो, जो भी आप देना चाहो दे दो, या तो आप अपने कंप्यूटर का आईपी एड्रेस जो है वो दे दो, या तो ऑल अनअसाइंड कर दोगे तो हमारे कंप्यूटर्स पे जो भी आईपी चल रही होंगी वो सारी चीज़ें वहाँ से एक्सेस करेंगी। ओके, पोर्ट नंबर यहाँ पे दे सकते हो। ये चीज़ें आप बहुत बेहतर तरीके से रिडायरेक्ट कर सकते हो अगर आपको एच टी टी पी एस की सेटिंग को यूज़ करने आता है तो। ये कैसे सारी चीज़ें होती हैं थोड़ा सा मैं यहीं के ऑप्शंस पे मैनुअली एडिट करके दिखाता हूँ। सो एडिट मैंने किया और यहाँ पे देखो आईपी एड्रेस मैंने दे दिया ये। अब मैं यहाँ पे लिख देता हूँ W W W dot L E A sorry W W W dot L E A R N E R learner dot com, right guys. उसके बाद मैं यहाँ पे इसको कर देता हूँ ओके। ओके करने के बाद ज़रा सा मैं इसको क्लोज करूँ और दोबारा से ब्राउज करूँ। ब्राउज करने के साथ देखो यहाँ पे क्या दे रहा है, ये लर्नर डॉट कॉम में ओपन हुआ यहाँ पे, सो फिलहाल नहीं हुआ। अब ये क्यों नहीं हुआ, क्योंकि इस तरीके का एंट्री हमारे डीएनएस सर्वर में नहीं हुई है, है ना गाइस। सो डीएनएस सर्वर में हमें क्या करना होता है, दोनों एंट्री करनी होती है। गाइस यहाँ पे देखो, अगर मैं सीएमडी ओपन करूँ, ये थोड़ा सा लंबा प्रोसेस हो जाएगा।
आ, इसकी एंट्री, अब डीएनएस की एंट्री यहाँ पे आपको, ठीक है, एक बार कोशिश करते हैं एनएस लुकअप। अगर हमारा IP to name, name to IP दोनों वेरीफाई हो रहा है सो इजीली आप इसको मैनेज कर सकते हो। एनएस लुकअप स्पेस मैं यहाँ पे hundred dot zero dot zero dot two करूँ तो हमें हमारे कंप्यूटर का नाम मिलना चाहिए, डोमेन नेम और सारी चीज़ें। तो देखो हमारा आईपी को नहीं, आईपी से तो नहीं मिल रहा है, बट अगर मैं यहाँ पे लर्नर डॉट कॉम दूँ, लर्नर डॉट कॉम, सो यहाँ पे हमारा एक्सेस होना चाहिए। सो देखो यहाँ पे एटलीस्ट आईपी एड्रेस तो यहाँ आना चाहिए। सो देखो learner dot com and IP address दोनों आ गया, मतलब कि नेम से तो फाइंड हो रहा है, आईपी एड्रेस तो मिल जा रहा है, लेकिन आईपी एड्रेस से नेम नहीं मिल रहा है, तो इसकी एंट्री प्रॉपर होती है। अब वो गाइस कैसे होती है, थोड़ा सा लिटिल बिट ज़्यादा टाइम लग जाएगा, बट एक बार मैं यहाँ पे कोशिश करता हूँ, अगर तुरंत हो गया तो। डीएनएस को आपने ओपन कर लेना है और एंट्री यहाँ पे आपको दोनों सर, दोनों रोल, दोनों मतलब जोन पे कर देनी है। गाइज इसके बारे में ज़्यादा समझाऊंगा नहीं, मैं फटाफट एंट्री कुछ कर लेता हूँ ताकि आप लोगों को फटाफट मैं बता पाऊँ। कुछ चीज़ें हैं जो कि मैं अभी नहीं बता सकता क्योंकि चीज़ें अभी समझ में नहीं आएंगी, उसके लिए पूरा डीएनएस सर्वर आपको समझना होगा। उसके बाद मैंने यहाँ पे एंट्री कर दिया। अब थोड़ा सा मैं यहाँ पे आईपी एड्रेस को लेकर पीटीआर बना देता हूँ और होस्ट नेम अभी देखिएगा लर्नर डॉट कॉम मुझे मिल गया और मैं यहाँ से उसको सेलेक्ट कर सकता हूँ। और अब देखिए यहाँ पे पूरा ये होस्ट नेम दिया हुआ है। अगर ये पूरा मैं यहाँ से कॉपी कर लूँ तो यहाँ पे देखो पूरा दिया allow any authenticated user to update all DNS record and ये सारी चीज़ें। सो ओके कर दो और यहाँ पे आप देखो टेन के साथ पॉइंटर रिकॉर्ड बन चुका है। उसके बाद आप यहाँ पे देखो, यहाँ पे मेरा पूरा का पूरा आईपी एड्रेस और होस्टिंग सारी चीज़ें चल रही हैं। ओके गाइस, सो ये आप मैनेज कर सकते हो। अब यहाँ पे और कुछ आप देख सकते हो न्यू डेलीगेशन या रिकॉर्ड वगैरह मेंटेन करने के लिए। सो डेटाबेस या बाय डिफ़ॉल्ट अब जो है जो है वही मैं रहने देता हूँ। ओके, उसके बाद मैं अब यहाँ पे एक बार दिखाऊँ आप लोगों को सीएमडी पे N S L double O K U P lookup और hundred dot zero dot zero dot two. जब इस तरीके से हमारा रिप्लाई देने लगेगा, देखो यहाँ पे आ गया, अब ये भी आ गया। और अगर आप नाम लेकर वो करते हो like L E L E A R learner dot com, so ये भी हमारा आ जाएगा।
देखो आ गया। सब दोनों तरीके से आ जाएगा। तो क्यों ना अगर हम लोग यहाँ पर कोई भी ऐसी एंट्री करते हैं या कोई भी ऐसा चीज़ यहाँ पे ओपन करते हैं सो हो जाना चाहिए। तो थोड़ा सा अपडेट करेगा रिकॉर्ड को, टाइम लगाएगा एंड देन इसकी एंट्री ज़रूर यहाँ पे एक्सेस होगी। सो कुछ इस तरीके से होता है। और यहाँ पे एक बार मैं ये जो होस्ट नेम है ये पूरा का पूरा एक बार आप कॉपी कर सकते हो और इसकी एंट्री मतलब कि देखो अभी प्रॉपर इसकी एंट्री मैंने वही कहा था कि अभी थोड़ा सा ये टाइम भी लगा सकता है। देखो लर्नर डॉट कॉम पे ये एक्सेस नहीं कर रहा है, बाइंड कर चुके हो आप वहाँ पे, तो इस वजह से यहाँ पे एक्सेस नहीं कर रहा है। अगर आप बाइंड पे चले जाओ दोबारा से और इसको एडिट ऑप्शन को सेलेक्ट करो और एक बार आप यहाँ पे पूरा का पूरा मशीन नेम दे दो जो आपने वहाँ पे ये दिया था, सो मे बी ये पूरा का पूरा क्या कर दे, एक्सेस करा दे, लाइक डब्लू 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 डॉट ये चीज़, ओके। तो क्योंकि ये एंट्री डीएनएस समझ रहा है, कुछ इस तरीके की जो एंट्री है वो डीएनएस समझ रहा है। सो इस तरीके की एंट्री पे हमारा सर्वर क्या कर सकता है, काम कर सकता है, बट अभी भी यहाँ पे रीच नहीं हुआ है ना, आप देख सकते हो ऐसा रीच नहीं हो रहा है। सो क्यों नहीं हो रहा है, makes your web server H T T P इतना लर्नर इज करेक्ट, इतना करेक्ट है, तो अभी नहीं ले रहा है। अभी और भी एंट्री होती है डीएनएस के अंदर तो काफ़ी लंबा हो जाएगा, तो उसको मैं यहाँ पे नहीं ले रहा हूँ। बट अगर आप बाइंडिंग को दोबारा से फिट करना चाहते हो तो आप दोबारा से यहीं पर जाओ, एडिट पे जाओ और इसको हटा दो। आप जब भी हटा दोगे तो यहाँ पे आपका जो भी होगा वो बाय डिफ़ॉल्ट एक्सेस करा देगा। ओके कर दो आप एंड देन क्लोज कर दो और दोबारा से यहाँ पर आप जाओ और इस चीज़ को मैं डिलीट करता हूँ और दोबारा से एक्सेस करता हूँ। सो आप देखो यहाँ पे वो चीज़ आपको एक्सेस हो जाएगी। सो कुछ इस तरीके से होता है बाइंडिंग ऑप्शन। बाइंडिंग में आपने देखा चार चीज़ें होती हैं, नेम, होस्ट नेम और सारी चीज़ें। कैसे आप होस्ट नेम के अंदर अपनी वेबसाइट की एंट्री करते हैं, सारी चीज़ें नेक्स्ट वीडियो में बिल्कुल कवर होगा। और आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा काफ़ी चीज़ें। वैसे बाइंडिंग में लेकर यही चार चीज़ें थी, पोर्ट वगैरह कैसे आप चेंज करते हो, तो एच टी टी पी एस की सेटिंग आपको यहाँ पे करानी पड़ेगी। एच टी टी पी एस के लिए एस एस एल सर्टिफिकेट वगैरह भी आपको समझाना पड़ेगा। गाइस लग रहा है कि थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड यहाँ पे, कॉम्प्लिकेटेड नहीं मतलब इंटरेस्टिंग पॉइंट आने वाला है। सो बस बने रहिए। मैं कोशिश करूँगा नेक्स्ट वीडियो में पूरा एक वेब पेज, उसका एस एस एल सर्टिफिकेट सब कुछ अब प्रॉपर तरीके से एक ही वीडियो में समझाने की। शायद वो फाइनल वीडियो, क्योंकि उसमें मैं कंप्लीट सर्टिफिकेट वगैरह अप्लाई करके binding and H T T P S service वगैरह एक्सेस करके दिखा दूंगा। सो मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो पसंद है तो लाइक करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे और गाइस बेल आइकन जरूर दबाएं, और क्योंकि अपडेट आपको नोटिफिकेशन वगैरह से रिलेटेड नहीं मिलेगी तो आपको पता नहीं चलेगा कि मेरे चैनल पे क्या उनसी वीडियो आई है। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.